Hello friends, welcome to our YouTube channel. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा अस्तर वाला बेल्ट वाला ब्लाउज या फिर तीरे वाला ब्लाउज। इसे बेल्ट वाला ब्लाउज भी बोलते हैं और इसे तीरे वाला ब्लाउज भी बोलते हैं। और जनरली दोस्तों जब हम कोई ब्लाउज़ बनाते हैं तो 80 सेंटीमीटर कपड़ा उसमें लगता है और 80 सेंटीमीटर जो कपड़ा है आप देख सकते हो मेरे पास ये ब्रॉकेट का कपड़ा है, इस कपड़े को बोलते हैं ब्रॉकेट। ये इसका मेन फैब्रिक है और इसका जो अस्तर है दोस्तों ये इसको मैंने इस प्रकार से बिछा रखा है, ये भी 80 सेंटीमीटर मैंने ले रखा है और 80 सेंटीमीटर सफिशिएंट कपड़ा होता है हाफ बाजू के लिए। अगर आप बड़ी बाजू बना रहे हो, थ्री फोर्थ बाजू बना रहे हो या फिर एल्बो बाजू बना रहे हो तो कम से कम एक मीटर आपका कपड़ा लगेगा, लेकिन जनरली 80 सेंटीमीटर में आराम से आपका ब्लाउज़ बन जाता है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आप जो अस्तर होता है अस्तर को पहले आपने धोना है। धोने के बाद उसे आप अच्छी तरह से प्रेस कर लेना है, जैसे इसको मैंने प्रेस करके अच्छी तरह से बिछा लिया है। और जब भी हम कोई ब्लाउज़ बनाते हैं तो सबसे पहले ज़रूरत होती है हमें मेज़रमेंट की। तो दोस्तों ये देखिए इसका मेज़रमेंट जो है वो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। आपकी जानकारी के लिए मैं ये बता देता हूँ कि जब हम ब्लाउज़ बनाते हैं तो दो तरीके से ब्लाउज़ की कटिंग होती है, एक होता है बॉडी का मेजरमेंट लेकर और एक होता है सिले हुए ब्लाउज़ से नाप लेकर। तो आज की वीडियो में मैं आपको जो कटिंग बता रहा हूँ वो एक बॉडी मेजरमेंट के हिसाब से बता रहा हूँ। तो दोस्तों इसका जो नाप वो देखिए क्या है, लंबाई जो है ब्लाउज़ की वो है चौदह इंच और इसका जो सीने का नाप है यानी जो ब्रस्ट पॉइंट है वो है थर्टी सिक्स, ठीक है। कमर इसकी तीस इंच है, बाजू की लंबाई पाँच है, आगे से जो गोलाई है बाजू की वो है तेरह इंच। एन बी का मतलब होता है नेक बैक, पीछे से जो गला रखेंगे वो रखेंगे नौ इंच और एन एफ का मतलब होता है नेक फ्रंट, आगे से जो गला इसका हम बनाएंगे वो बनाएंगे साढ़े छः इंच। तो दोस्तों कपड़े को इस प्रकार से बिछा लिया है, ये देखिए किनारी वाले हिस्से आपको रखने उस तरफ। तो दोस्तों जब हम कटिंग की शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले जब हम कटिंग करते हैं तो हम कटिंग करते हैं पीछे वाले हिस्से से, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए आपको एक लेना स्केल और स्केल को इस प्रकार से रखना है, ये देखें, और यहाँ पर सीधा आपको एक निशान लगाना है। ये देखिए इस निशान का मतलब ये होता है कहीं से अगर कपड़ा छोटा है बड़ा हो जैसे आप देख सकते हो तो इस निशान से आप उसकी कटिंग कर सकते हो। तो इसके सबसे पहले मैं यहाँ से कटिंग करता हूँ, ये देखें। अब आपको पीछे वाला हिस्सा जब आप कटिंग करते हो तो इसको पीछे से फोल्ड करने के लिए यहाँ पे आपको मार्जिन लेना होता है, लगभग सवा इंच के करीब आप मार्जिन ले सकते हो। ये देखिए ये है सवा इंच, ये सीधा निशान लगाना है। अब फ्रेंड्स बात करेंगे सबसे पहले लंबाई की। इस ब्लाउज़ की जो लंबाई है वो है चौदह इंच, तो इस जगह से आपको निशान लगाना है लंबाई का, ये देखिए। तो चौदह की जगह आपको लेना है साढ़े चौदह, क्योंकि आधा इंच इसमें जो मार्जिन ऊपर चला जाएगा जब इसकी तीरे की सिलाई हम लगाएंगे। तो ये देखिए ये होगी इसकी लंबाई साढ़े चौदह, ठीक है। अब इसके बाद दोस्तों बात करते हैं जो मेन चीज़ होती है ब्लाउज़ की, जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है वो होता है इसका तीरा, जिसे हम शोल्डर बोलते हैं। तो दोस्तों क्योंकि पीछे से गला इसका नौ इंच है तो यहाँ पर आपको मैं एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ। जब आप कोई ऐसा ब्लाउज़ बनाते हो जिसका जो गला है पीछे से बहुत छोटा हो, यानी कि दो इंच हो तीन इंच हो या फिर चार इंच हो, ठीक है, ये सब छोटे गले होते हैं, या फिर कॉलर वाला हो या फिर बोट गला हो, ये सब छोटे गले की कैटेगरी में आते हैं। तो जब आप कोई ऐसा गला बनाते हो तो उसका जो तीरा होता है दोस्तों हमें नापने की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हर किसी का तीरा अलग होता है, किसी का पंद्रह, किसी का चौदह, किसी का सोलह। तो इस कंडीशन में आपको तीरे का मेजरमेंट लेना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों जब छोटा गला होता है तो पीछे से बिल्कुल भी वो गला गिरता नहीं है, खिंचाव नहीं आता, तो उसमें आपको तीरा नापना पड़ता है। लेकिन जब आप कोई ऐसा गला बनाते हो जो पीछे से डीप हो, और डीप का मतलब होता है पाँच इंच, छः इंच, सात इंच, आठ इंच, नौ इंच, दस इंच, ठीक है, तो इसका जो पीछे से गला है नौ इंच है, तो इस कंडीशन में आपको तीरा नापने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो इसमें आपको क्या करना है, आप बस एक छोटा सा फार्मूला अपनाना है, आपको रखना है छः इंच तीरा। ये देखिए, तो छः इंच पे इस प्रकार से आपको निशान लगा लेना है। तो इस चीज़ को मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, जब कोई आप ऐसा गला बनाते हो जो पीछे से डीप होता है तो उसमें आपको तीरा रखना है छः इंच, ठीक है। अब ये जो मैंने छः इंच पर निशान लगाया इसको बिल्कुल सीधा इस प्रकार से नीचे लेकर जाना है। तो तीरे का मैंने आपको क्लियर कर दिया है। अब इसके बाद दोस्तों बात आती है, वो आती है आर्म होल की। तो बिल्कुल सिंपल फार्मूला, छः इंच आप तीरा लेते हो तो आधा इंच बढ़ाकर आपको लेना है आर्म होल। आर्म होल आपको लेना है साढ़े छः इंच, तो साढ़े छः पे आपको यहाँ पर एक निशान लगाना है। इसके बाद दोस्तों आर्म होल भी क्लियर कर दिया है हमने। अब आर्म होल के बाद दोस्तों जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है एक ये निशान। ये देखिए जो आर्म होल का निशान लगा है, इस निशान से जस्ट ढाई इंच नीचे आपको एक निशान और लगाना होता है। इस चीज़ को बोलते हैं दोस्तों लोअर ब्रेस्ट और अपर ब्रेस्ट। फिलहाल इसमें मैंने आपको जो मेन इसका जो सीने का नाप है थर्टी सिक्स है उसके बारे में ही बताया, लोअर ब्रेस्ट के बारे में नहीं बताया, क्योंकि उसकी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों नहीं पड़ेगी, जब यहाँ पे मैं फिटिंग के निशान लगाऊंगा तो वो चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूंगा। बस आपको ये ध्यान रखना है, जहाँ पर आपने आर्म होल का निशान लगाया, आर्म होल से जस्ट ढाई इंच आपको नीचे एक निशान लगाना है जो है इसके लोअर ब्रेस्ट के, ठीक है। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसका बाकी मेजरमेंट की। तो सीने का नाप कितना दोस्तों, सीने का जो नाप है थर्टी सिक्स, छत्तीस इंच है। तो इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से आप नोट कर लें, जब आप बॉडी से नाप लेते हो तो उसमें आपको दो इंच प्लस करना होता है, ठीक है। लेकिन जब आप सिले हुए ब्लाउज से नाप लेते हो तो उसमें आपको कुछ भी प्लस नहीं करना। छत्तीस इंच इसका जो है सीना है, तो छत्तीस में दो प्लस करेंगे कितना हो जाएगा अड़तीस इंच। तो इस जगह से आपको अड़तीस का क्या करना है, ये देखिए अड़तीस का आधा कितना होता है उन्नीस, और उन्नीस का साढ़े नौ, साढ़े नौ पे आपको निशान लगाना है। तो इस चीज़ को मैं दोबारा क्लियर कर देता हूँ। सीने का नाप छत्तीस है, छत्तीस में प्लस करेंगे दो, ये हो जाएगा अड़तीस इंच, ठीक है, ठीक है। अब अड़तीस का आपको एक चौथाई करना है, अड़तीस का आधा उन्नीस और उन्नीस का साढ़े नौ, ये साढ़े नौ पे आपको निशान लगाना है। इसके बाद दोस्तों आते हैं कमर पर। इस चीज़ को भी मैं क्लियर कर देता हूँ। ब्लाउज़ में जो भी कमर होती है, कमर में बिल्कुल भी लूजिंग नहीं दी जाती। तो कमर इसकी तीस है, तो तीस का आपको एक चौथाई करना है, कितना हो गया साढ़े सात, ठीक है। कमर तीस है, तीस का आधा पंद्रह और पंद्रह का साढ़े सात। अब इसके अलावा पीछे ब्लाउज में हम जो प्लेट्स लगाते हैं, डार्ट्स लगाते हैं, उसके लिए आपको डेढ़ इंच का मार्जिन लेना है, ये हो गया डार्ट्स का मार्जिन। अब इन दोनों निशानों को आपस में इस प्रकार से मिलाएंगे।
ये मैंने मिला दिया। और बस इस चीज़ का ध्यान रखना, जैसे यहाँ से साढ़े नौ लिया है ना टोटल, तो बस आपको यहाँ से हल्का सा कम कर देना, तो यहाँ से आपको सवा नौ पर निशान लगाना है। ये देखिए, तो इसमें लोअर बेस्ट नापने की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि दोस्तों क्या होता है, ये लोअर बेस्ट और अपर बेस्ट का जो चक्कर ये होता है कि बहुत से लोगों की जो शिकायत होती है कि आर्म होल में झोल आता है, वो क्या करते हैं, इस सिलाई को बिल्कुल सीधा ले जाते हैं, ये देखिए इस तरह से, जबकि लोअर बेस्ट और अपर बेस्ट में फ़र्क होता है। अब देखिए जो मैंने निशान लगाया वो अंदर की तरफ लगाया है, इस सीधे निशान पे आपको कटिंग नहीं करनी, इस चीज़ का ध्यान रखना है, इससे कभी भी आर्म होल में झोल नहीं आता। तो फ्रेंड्स ये मैंने फिटिंग के निशान लगा लिए हैं। अब आते हैं इसके आर्म होल में इस पॉइंट पर ही देखें, यहाँ पर छोटा सा एक निशान लगाएंगे एरो का, यहाँ से दूरी रखेंगे डेढ़ इंच और इस प्रकार से हल्के हल्के डॉट्स लगाते हुए आपको आना है और इस निशान को आपको यहाँ पे लाके मिला लेना है। तो ये जो निशान है फ्रेंड्स, इस निशान पे तो आपको फिटिंग करनी है और इसके अलावा आपको इसमें एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है दो इंच। ये देखिए, मान लीजिए कभी ब्लाउज टाइट हो जाए तो लूज़ करने के लिए हमारे पास मार्जिन चाहिए, तो दो इंच आपको एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है। इस प्रकार से दोस्तों मैंने जो पीछे वाला हिस्सा है उसमें सारे के सारे मार्क कर लिए हैं। अब इसकी हम करेंगे कटिंग। फ्रेंड्स कटिंग करते समय बस आपको एक चीज़ ध्यान रखना है, ये जो निशान सीधा लगाया ना मैंने, इस निशान को हल्का सा आपको हल्का सा डाउन करना है इस प्रकार से, जिसे हम बोलते हैं शोल्डर स्लोप। अब इसकी कटिंग करेंगे, देखें तो दोस्तों पीछे वाले भाग की कटिंग मैंने कर ली है। अब आपको क्या करना है, अब इसकी जो कटिंग करनी है हमने करनी है आगे वाले हिस्से की। इस कपड़े को ऐसे कैसे रखना है, कुछ भी नहीं करना, सिर्फ पीछे वाले हिस्से को इस प्रकार से उठा लेंगे। ये जो पीछे वाला हिस्सा है अब इसको रखना है आपने इसके सामने इस प्रकार से, देखें। अब इसको दोस्तों किस तरह से जमाना है, कैसे सेट करना है, इस चीज़ को थोड़ा सा आप ध्यान से समझ लें। ये देखें, बिल्कुल इसके पास ही रखना है मैंने, बस हल्का सा आपको हल्का सा चेंजेस करना है, बाकी कुछ भी चेंज नहीं करना। ये देखिए, अब ये जो ब्लाउज़ का जो पीछे वाले हिस्से की मैंने कटिंग करी है, इसको मैंने फ्रंट वाले हिस्से पे इस प्रकार से रख लिया है, क्योंकि इसमें फ्रंट ओपन हुक है। तो ये देखिए यहाँ पर बिल्कुल सीधा इसी प्रकार से आपको बिल्कुल बराबर रखते हुए इसकी कटिंग करनी, बिल्कुल बराबर रखना है। इधर से भी बिल्कुल बराबर रखना है, इधर से भी बिल्कुल बराबर रखेंगे। अब जो आपको चेंज करना है वो सिर्फ एक जगह पे चेंज करना है। ये देखिए आप देख सकते हो इधर से लगभग आधा इंच के करीब आपको एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है। ये देखिए आधा इंच के करीब एक्स्ट्रा कपड़ा रखना है। दोस्तों ये आधा इंच का जो कपड़ा है एक्स्ट्रा क्यों रखना है, इसके पीछे कारण ये होता है क्योंकि जब फ्रंट वाला हिस्सा होता है फ्रेंड्स, फ्रंट वाले हिस्से में क्या होता है कि हम हुक और आई की पट्टी लगाते हैं। जब हम हुक और आई की पट्टी लगाते हैं तो उसमें आधा इंच जो कपड़ा है हमारा चला जाता है, तो इसलिए इसको आपने इधर से आधा इंच एक्स्ट्रा रखना है। ये देखिए, ठीक है, ये जो कपड़ा केवल यहीं तक है, लेकिन इसको मैंने आधा इंच एक्स्ट्रा रखा हुआ है। अब आते हैं नीचे वाले हिस्से पर। नीचे वाले हिस्से में आपको क्या करना है, ये जो लंबाई का निशान आप देख सकते हो, ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो लंबाई का निशान है ना जो मैंने यहाँ पर लगा रखा है, इस लंबाई वाले निशान से आपको दो इंच पे एक निशान लगाना है, ये देखिए, ठीक है। और ये जो दो इंच का निशान है इसके ऊपर आपको स्केल रखना है इस प्रकार से, बिल्कुल सीधा, बिल्कुल सीधा स्केल रखेंगे। और इस वाले हिस्से को आपने इस प्रकार से उठा लेना है। ये इसको मैंने उठा लिया।
और ये देखिए बिल्कुल सीधा नीचे निशान लगाना है आपको, ये मैंने निशान लगा लिया है। अब फ़िलहाल दोस्तों इस वाले हिस्से की हमें ज़रूरत नहीं है, इसको मैं हटा लेता हूँ यहाँ से। अब आते हैं, ये देखिए सारे के सारे निशान मैंने यहाँ पे ऑलरेडी लगा ही लिए, आपको दिख रहे होंगे हल्के हल्के। अब दोस्तों इसमें क्या होता है कि ये जो मैंने निशान लगाया बिल्कुल सीधा लगाया है, तो जब भी हम बेल्ट वाला या फिर तीरे वाला ब्लाउज़ बनाते हैं तो उसकी जो बेल्ट होती है, बेल्ट में हल्की सी शेप होती है, तो उस शेप को आपने कैसे देना है, दो इंच का निशान तो आपको लगा ही लेना है। उसके बाद ये देखिए इस जगह से आपको एक निशान लगाना होता है चार इंच पर, ये चार इंच पर निशान लगाया और इधर से जो इसमें शेप दी जाती है वो दी जाती है एक इंच पर शेप। अब इस निशान पर सीधा आएँ और हल्का हल्का इधर से घुमाव दें, ये देखिए, तो इस प्रकार से आप देख सकते हो यहाँ तक सीधा आएंगे और यहाँ पर आपको इसमें शेप देनी है। अब इसकी हम करेंगे कटिंग, और कटिंग करते समय बस आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है, ये जो मैंने निशान लगाया इस निशान से आपको आधा इंच नीचे कटिंग करनी है। ये देखिए आधा इंच नीचे कटिंग करनी है। तो इसकी कटिंग कैसे होगी देखें। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो कि जो फ्रंट वाला पार्ट है इसकी भी मैंने कटिंग कर ली है। अब इसमें दो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है फ्रेंड्स, वो है इसका तीरा या फिर इसकी जो बेल्ट। अब इसमें आपको क्या करना है, जिस प्रकार से ये देखिए यहाँ पर मैंने आधा इंच जो है एक्स्ट्रा कपड़ा रखा है ना थोड़ा सा मार्जिन के लिए, इसी प्रकार से देखिए तीरा इसका यहीं से निकल जाएगा। तो सबसे पहले आपको आधा इंच का जो है इधर भी निशान लगा लेना हल्का हल्का, जो उसमें सिलाई में जुड़ेगा, क्योंकि इसका जो तीरा दोस्तों हम यहीं से काटेंगे, ये देखिए इस प्रकार से आपस में जुड़ जाएगा ना, तो आधा आधा इंच मार्जिन में चला जाएगा। तो अब आपको क्या करना है, अब फ्रेंड्स जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है इसकी कमर। कमर है इसकी कितनी, कमर इसकी तीस है। तो तीस में आपको क्या करना है, तीस का आधा होता है पंद्रह और पंद्रह का साढ़े सात, तो साढ़े सात पे निशान लगा दिया, ठीक है। और दो इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है मार्जिन के लिए, इसको सीधा इस प्रकार से नीचे लेके जाएंगे। अब ये जो निशान है इस निशान से आपको दो इंच पर एक निशान लगाना है, ये सीधा निशान लगा देंगे, ये देखिए। और नीचे फोल्ड करने के लिए सवा इंच एक इंच जितना भी आप एक्स्ट्रा रखना चाहो रख सकते हो। और इसी जगह से इसका जो तीरा है बहुत आसानी से निकल जाएगा, देखें। तो फ्रेंड्स इसका जो तीरा है या फिर जो हम बेल्ट बोलते हैं वो जो आसानी से मैंने कटिंग कर ली है, आपस में इस प्रकार से ये इसके साथ जुड़ जाएगा। रही बात इधर से जो एक्स्ट्रा कपड़ा आपको दिख रहा है फ्रेंड्स, वो जब हम यहाँ पर प्लेट लगाएंगे ना इस जगह पर, तो उसके साथ आराम से ये सेट हो जाएगा। तो तीरा और फ्रंट और बैक, इसके तीन पार्ट की कटिंग मैंने कर ली है। अब आते हैं इसकी स्लीव्स पर। कपड़ा हमारे पास काफ़ी है, ये देखिए। अब इस कपड़े को आपने इस प्रकार से डबल तो ये है ही, इसको आपने करना है फोर फोल्ड, इसको फोर फोल्ड कर लेते हैं इस तरह से।
फोर फोल्ड करने के बाद सबसे पहले यहाँ पर एक सीधा निशान लगाया जाएगा। कपड़ा कहीं से छोटा है बड़ा है उसको काट के बिल्कुल बराबर करेंगे। नॉर्मल जैसे हम बाजू की कटिंग करते हैं तो सबसे पहले तीन इंच पे एक निशान लगाया जाएगा इसमें डाउन करने के लिए। जब हम बाजू की कटिंग करते हैं तो इस जगह से हम डाउन करके एक निशान लगाते हैं, ये जो तीन इंच में जाके मिल जाता है। बात करते हैं बाजू की लंबाई की। बाजू की लंबाई है दोस्तों पाँच इंच, तो यहाँ से आधा इंच तो चला जाएगा ऊपर मार्जिन में, तो पाँच इंच ये हो गई बाजू की लंबाई। सीधा एक निशान लगाएंगे बाजू की लंबाई का। आगे से फोल्ड करने के लिए एक्स्ट्रा मार्जिन रखेंगे एक इंच डेढ़ इंच। बाजू की गोलाई है तेरह और तेरह का आधा साढ़े छः, साढ़े छः पे एक निशान लगाएंगे। अब फ्रेंड्स इस जगह से पहले इसकी कटिंग करेंगे। अब जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है फ्रेंड्स वो ये होती है कि बाजू का ये जो घुमाव मैंने दिया है इसको कहाँ तक आपको लेकर जाना है। बिल्कुल सिंपल, बिल्कुल आसान फार्मूला मैं आपको बताता हूँ। देखिए सीने का नाप है छत्तीस, छत्तीस का आपको करना होता है एक चौथाई और उसमें से आधा इंच कम करना होता है। तो छत्तीस का आधा होता है अट्ठारह और अट्ठारह का आधा होता है नौ। तो ये देखिए इस प्रकार से क्रॉस में आपको नापना, ये आ गया नौ और इधर से आधा इंच कम कर दें साढ़े आठ। ये साढ़े आठ पे आपको निशान लगाना है और इस निशान को आपस में इस प्रकार से मिलाना है। तो इस तरह से बाजू की जो है परफेक्ट आपकी कटिंग आ गई, यानी कि ब्लाउज़ के आर्म होल के साथ आपका बाजू का आर्म होल बिल्कुल परफेक्ट आएगा। और एक दूसरा फार्मूला फ्रेंड्स ये है, अगर आप ज़्यादा गणित नहीं लगाना चाहते तो ये देखिए आप इस प्रकार से फ्रंट और बैक इसके जो दोनों ही पल्ले हैं इन दोनों को आपने इस प्रकार से उठा लेना है। ये देखें केवल फ्रंट और बैक को ही आपने उठाना है। ये देखिए तीरे को रखता हूँ मैं साइड में और ये फ्रंट और बैक है ना दोनों, इसको इस प्रकार से उठाएं अच्छी तरह से बिल्कुल बराबर पकड़ लें। इसमें आपको ज़्यादा मैथ की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ से सिर्फ आपको आधा इंच छोड़ लेना है क्योंकि आधा इंच ऊपर चला जाएगा सिलाई में, और इसे आपने इस प्रकार से रखना है। ये देखें ठीक है, और ये देखिए बिल्कुल फिक्स यहाँ तक आपकी बाजू आएंगी, क्योंकि यहाँ से जो मैंने दो इंच आपको कपड़ा एक्स्ट्रा दिख रहा है ना ये वाला, ये हमने एक्स्ट्रा ही मार्जिन लिया था, तो यहाँ पर मैं कट लगा देता हूँ। तो इस तरीके से भी आप बाजू की जो कटिंग कर सकते हो। ये देखिए आधा इंच ऊपर छोड़ते हुए, ये देखिए है ना। अब मैं आपको बाजू की कटिंग करके दिखाता हूँ। इस निशान पे आपकी सिलाई आ जाएगी और ये इसका मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन ले लिया है और यहाँ से आपको हल्का सा एक कट लगाना है। तो फ्रेंड्स बाजू की कटिंग हो चुकी है और अब देखिए बाजू आपको इस प्रकार से मैं खोल के दिखाता हूँ। अभी दोस्तों देखिए ये तीरा हो गया, बाजू हो गई, फ्रंट बैक हो गया। बाजू की कटिंग अभी अधूरी है क्योंकि इसमें फ्रंट वाला जो हिस्सा होता है इसमें हम हल्की सी इस प्रकार से अलग से कटिंग करते हैं, तो इसकी कटिंग कर लेते हैं जिसे हम बोलते हैं फ्रंट आर्म होल की कटिंग। ये मैंने कर ली है। अब दोस्तों उठाते हैं इसका फ्रंट वाला पार्ट, ठीक है। ये देखिए ये इसका आगे वाला हिस्सा है, आप देख सकते हो ये इसका आगे वाला हिस्सा है। अब फ्रेंड्स इसमें क्या करना होता है, आपको आर्म होल की अलग से कटिंग करनी होती है। देखिए अभी तक जो मैंने कटिंग करी थी फ्रंट और बैक की बिल्कुल बराबर थी, लेकिन जब आप फ्रंट वाले आर्म होल की कटिंग करो तो यहाँ से आपको लगभग आधा से पौन इंच एक्स्ट्रा जो कपड़े की कटिंग करनी होती है।
फ्रंट आर्म होल की कटिंग मैंने कर दी है और अब फ्रेंड्स ये देखिए इसकी हम गले की भी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से आधा इंच, ठीक है, आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया था हुक और आई पट्टी के लिए। तो अब आपको गले की कटिंग कैसे करनी है देखें। यहाँ से जो गले की दोस्तों चौड़ाई लेनी है आपको, देखिए आधा इंच इधर से मैंने कपड़ा सरका लिया पहले ही। यहाँ से हम गले की जो चौड़ाई रखेंगे रखेंगे पौने तीन इंच। पौने तीन इंच पर सीधा एक निशान लगाएंगे। पौने तीन इंच या फिर तीन इंच भी आप रख सकते हो, लेकिन पौने तीन इंच जो है बिल्कुल सफिशिएंट नाप होता है। आगे से गला तैयार चाहिए हमें सात, आगे से जो गला हमें तैयार चाहिए दोस्तों वो चाहिए साढ़े छः इंच, लेकिन हम लेंगे सात इंच। आधा इंच चला जाएगा ऊपर मार्जिन में, इसलिए मैंने सात इंच गला लिया है। और यहाँ पर आपको देनी है इस प्रकार से गोलाई, बिल्कुल गोल इसको गले को हम कट करेंगे देखें। तो इसका जो आगे से गला है उसकी मैंने कटिंग कर ली है और अभी पीछे वाले गले की भी कटिंग करेंगे। पहले आगे वाले पार्ट को कंप्लीट कर लेते हैं। कंप्लीट कैसे करना है तो दोस्तों अभी इसमें हम लगाएंगे प्लेट्स के निशान, जिसे हम डार्ट्स पॉइंट बोलते हैं। ऊपर से आपको आधा इंच छोड़ना है मार्जिन में। अब दोस्तों देखिए जर्नली क्या होता है, आप कोई भी ब्लाउज़ बनाते हो तो बिल्कुल एक सामान्य तौर पर जब हम ब्लाउज़ बनाते हैं तो उसमें जो डार्ट पॉइंट लगता है वो लगता है, ये देखिए ऊपर से मैंने आधा इंच निकाल दिया है सिलाई के लिए। आपको दस इंच पे सीधा एक निशान लगाना है। जनरली जो दस या फिर साढ़े दस के करीब ही जो हम जो पॉइंट होता है, बर्ड्स पॉइंट होता है, वो होता है। तो इस प्रकार से आपको दस इंच पे एक निशान लगाना है और यहाँ से दूरी लेनी है आपको चार इंच, ठीक है। ये देखिए इस निशान को बिल्कुल सीधा लेके जाएंगे और ये देखिए इस प्रकार से ये जो है प्लेट हमारी डल जाएगी। ये प्लेट आपको लगानी है लगभग डेढ़ इंच की, ठीक है। तो ये देखिए इस प्रकार से डेढ़ इंच की एक प्लेट डल गई। अब इसके बाद दोस्तों आते हैं दूसरी प्लेट पे। टोटल चार प्लेट इसके अंदर लगाई जाती है। तो दूसरी प्लेट लगाने के लिए आपको इस जगह से आना है ऊपर दोस्तों दो इंच पे, ये देखें, ठीक है। और अब इस प्लेट को इस प्रकार से आपको स्केल उठाना है, ये देखिए, और इसे इस प्रकार से लेकर आना है यहाँ तक। और कहाँ तक लेकर आना है इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। ये देखिए यहाँ से आपको जो दूरी रखनी है वो रखनी है दो इंच। तो कुल मिला के मैंने दो प्लेट के निशान लगा दिए हैं, एक तो ये हो गया, एक ये हो गया। इसके बाद फ्रेंड्स हम इसमें लगाएंगे तीसरी प्लेट। तो तीसरी प्लेट आपको कैसे लगानी है, जैसे यहाँ से इसकी जो दूरी हमने टोटल दो इंच ली है, तो अब इसी जगह से आपको दो इंच पे एक निशान और लगाना है, ये देखें। और इस निशान को कहाँ जाके मिलाना है, बिल्कुल आर्म होल के सेंटर में, ये इसका आर्म होल का सेंटर है। तो तीन प्लेट मैंने लगा दी हैं, एक दो तीन। इस प्रकार से तीन प्लेट लगाने के बाद जो चौथी और लास्ट की जो प्लेट होती है फ्रेंड्स वो बिल्कुल इसको आपके सामने लगानी है, यानी कि इसके सामने, ये देखें ये जो प्लेट है ना इसके बिल्कुल सामने इस प्रकार से आपने रखना है। ये चौथी प्लेट मैंने लगा दी है और इसकी जो दूरी है दोस्तों वो भी आपको यहाँ से दो इंच ही रखनी है। आप देख सकते हो मैंने टोटल दो इंच की ही दूरी यहाँ से रखी है। तो इस प्रकार से एक दो तीन चार, चार प्लेट मैंने लगा ली है। और अब ये जो चार प्लेट मैंने लगाई है इसी प्रकार से इनको आप जो है दूसरी तरफ भी लगा सकते हो। तो दूसरी तरफ प्लेट लगाने का जो तरीका बहुत ही आसान है। आपको इस प्रकार से देखिए इसको पकड़ना है, ये देखिए उंगली रख ली यहाँ पर और यहाँ पर निशान लगा दिया, एक दो तीन और ये चार। तो ये चारों प्लेट मैंने इस तरफ लगा ली है और स्केल की मदद से इनको बिल्कुल सीधा आप इस प्रकार से कर सकते हो। देखें तो आगे का जो काम है फ्रेंड्स वो कंप्लीट हमारा हो चुका है। ये इसका जो है फ्रंट वाला पार्ट है और ये इसका तीरा है, आप देख सकते हो इस प्रकार से। जब यहाँ पर प्लेट लगेगी डेढ़ इंच की इस प्रकार से तो ये बिल्कुल इसके बराबर आ जाएगा। और बराबर आने के बाद ये देखिए जब इसमें हम इसको अटैच करेंगे इस तरह से तो आपको मैं इसकी लंबाई भी नाप के दिखाता हूँ। इस प्रकार से देखें आधा इंच ऊपर चला जाएगा और ये इसकी लंबाई है चौदह इंच, ठीक है। इतना नीचे से ये फोल्ड हो जाएगा तो लंबाई कंप्लीट चौदह इंच बन जाएगी। तो इतना काम हो गया। अब आते हैं पीछे वाले हिस्से पर। यह इसका बैक पोर्शन है, आप देख सकते हो मेरे पास। तो बैक पोर्शन में दोस्तों आप चाहें तो जो गले की कटिंग है बुकरम पे भी कर सकते हो। अगर बुकरम पे नहीं करना चाहते तो आप इसकी डायरेक्ट ब्लाउज़ पे ही कटिंग कर सकते हो। तो पीछे वाला जो गला यहाँ से रखेंगे पौने तीन इंच, पीछे का गला है इसका नौ इंच, तो साढ़े नौ पे निशान लगाएंगे। बिल्कुल सीधा लेकर जाना है इसे इस प्रकार से और यहाँ पर आपको दे देनी है गोलाई। लास्ट चीज़ इसकी रह गई वो है प्लेट्स। तो दोस्तों ये देखिए ऊपर से आधा इंच छोड़ते हुए मार्जिन के लिए दस इंच पे आपको प्लेट लगानी है। दूरी यहीं से आपको रखनी है वही चार इंच की, सीधा नीचे निशान लगाएं और ये जो प्लेट है आपको इस प्रकार से लेकर आनी है नीचे, ठीक है। तो ये टोटल डेढ़ इंच की आपकी प्लेट लग जाएगी। इसी प्रकार से ये देखिए ये निशान लगा दिया मैंने और ये आपकी टोटल डेढ़ इंच की प्लेट इस प्रकार से लग जाएगी। तो दोस्तों ये पीछे का हिस्सा हो गया, ये हो गया इसका तीरा, बेल्ट, फ्रंट और बाजू। अस्तर की कटिंग मैंने कर ली है। अब दोस्तों जो मेन चीज़ है इसका वो है इसका इसकी कटिंग आपको कैसे करनी है मेन फैब्रिक के ऊपर। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब भी आपने ब्लाउज़ की कटिंग करनी है अस्तर वाले की तो पहले आपको अस्तर की ही कटिंग करनी है, उसके बाद आपको मेन फैब्रिक को उठाना है। मेन फैब्रिक इसका ये है ब्रॉकेट का कपड़ा है, ये सीधा वाला हिस्सा है, इसको आपने इस प्रकार से अंदर की तरफ फोल्ड करना है। ये देखें सीधे वाले हिस्से को अंदर की तरफ रख लिया, बिल्कुल बराबर रखेंगे। और ये जो टोटल चार पार्ट्स हैं इसके चारों पार्ट्स को आपने एक एक करके इस पर जमाना है। तो सबसे पहले बैक वाले पार्ट को उठाएंगे, ये देखें बैक वाले पार्ट को इसके ऊपर मैंने जमा लिया। अब उठाएंगे इसके फ्रंट वाले पार्ट को, फ्रंट वाले पार्ट को आपने इसके ऊपर इस प्रकार से जमा लिया। ये इसकी स्लीव्स और ये इसका तीरा, ये देखिए बहुत आसान तरीके से एक एक पार्ट को आपने इसके ऊपर जमा लेना है, जैसा कि इसके ऊपर मैंने इसको रख लिया है। कहीं से छोटा बड़ा ना हो इस चीज़ का ध्यान रखें, बस इसकी चीज़ का ही आपको ध्यान रखना पड़ता है, ठीक है। एक एक पार्ट को मैंने जमा लिया है। अब जिस प्रकार से इसको मैंने जमाया है उसी प्रकार से बस आपको इसके बिल्कुल बराबर बराबर कटिंग करनी है।
तो दोस्तों आप देख सकते हो इस प्रकार से जो अस्तर वाला बेल्ट वाला ब्लाउज़ है उसकी मैंने कटिंग कर ली है। और मैं आशा करता हूं कि जिस तरीके से मैंने आपको आज की वीडियो में इस अस्तर वाले बेल्ट वाले ब्लाउज़ की कटिंग के बारे में बताया है, हालांकि दोस्तों वीडियो थोड़ी लंबी ज़रूर बन चुकी है क्योंकि मैंने बहुत बारीकी से आपको समझाने की कोशिश की है, फिर भी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो या फिर कोई कमी नज़र आई हो तो ज़रूर कमेंट करें और लाइक करें। चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.